नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो की थंबनेल में देख रहे हैं, कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो 24 घंटे ऑक्सीजन देते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पौधे दिन में ऑक्सीजन देते हैं, लेकिन रात में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, यानी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कुछ ऐसा ही होता है। तो क्या आपको पता है कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो 24 घंटे ऑक्सीजन देते हैं? इसमें हम आज आपको आठ पौधे ऐसा दिखाएंगे जो कि 24 घंटे ऑक्सीजन उत्सर्जित करते हैं। नंबर एक है एलोवेरा, नंबर दो स्नेक प्लांट, नंबर तीन है ट्री और मतलब कि नीम का नीम ट्री, और नंबर चार तुलसी, नंबर पाँच पीपल ट्री, नंबर छः ऑर्चिड्स और नंबर सेवन ऑरेंज गेरबेरा और नंबर आठ और लास्ट है क्रिसमस कैक्टस। तो मित्रों, ये ऐसे पौधे हैं जो 24 घंटे आपको ऑक्सीजन का मतलब पहुंचाते हैं। और इसके बाद अभी हम आपको दिखाएंगे कुछ ऐसे पौधे इनमें से जिनको मैंने खुद लगाया हुआ है, तो उनको आप ज़रूर देखिएगा। मेरा आप सभी मित्रों से अनुरोध है, कृपया एक पेड़ ज़रूर लगाएं। दोस्तों, जैसा कि आप ये पेड़ देख रहे हैं, ये बहुत बड़ा कोई पेड़ नहीं है, बहुत ही छोटा पेड़ है और इसको एकदम नीचे ज़मीन से ही हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये ज़मीन से मात्र 10 या 12 फीट की ऊंचाई का पेड़ होगा, जिसमें इस समय लगभग हज़ारों की संख्या में फल लगे हुए हैं। और मित्रों, इसको हमने लगाया था जब हम इंटर में थे, उसी साल मैंने लगाया था, यानी अब से लगभग तीन या चार साल पहले का ये लगाया हुआ पेड़ है। और अब आप देख रहे हैं इसमें काफ़ी मात्रा में फल लग चुके हैं और फल के साथ साथ जो हमें नहीं दिख रहा है वह भी हमें इसमें से मिलता है, यानी कि ऑक्सीजन। तो बढ़ते वाहनों और फैक्ट्रियों की संख्या के आगे पेड़ों की संख्या काफ़ी कम होती जा रही है। अतः हमारा आप सभी मित्रों से अनुरोध है, कृपया एक पेड़ ज़रूर लगाएं। अगर आपके पास घर पे जगह है तो घर में, बाहर या जहां भी हो सके। जैसा आप देख रहे हैं, ये पेड़ जो लगा हुआ है कहीं और नहीं, ये हमारे घर के आंगन में है और जिसमें लगभग मैंने एक बार बताया आपको हज़ारों की संख्या में आमों के इसमें फल लगे हुए हैं। ये आप देख रहे हैं, देखिए ये एक घर में आंग के अंदर में लगा हुआ पेड़ है। तो मित्रों, ये था एक पेड़। इसके अलावा हम आपको दिखाते हैं तीन चार पेड़ मैंने लगाया हुआ है, जिसमें से कुछ आम के पेड़ हैं, कुछ नीम के पेड़ हैं, कुछ और भी पेड़ हैं। तो चलिए देख लेते हैं। और हाँ, लेकिन मैं ये आप लोगों से अनुरोध करना चाहता हूँ, जो भी मित्र मुझसे जुड़े हुए हैं, लगभग 700 प्लस लोग, उनमें से अगर 300 लोग भी पेड़ लगाते हैं तो यह प्रकृति, पर्यावरण और हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होगा। तो मित्रों, चलिए हम आपको दिखाते हैं दूसरा पेड़। और हाँ, इसके बाद कल से Live classes चलेंगी, इसको आप नहीं भूलिएगा। कल से हम फिर से पढ़ाई करेंगे। आज हमारा दिन पढ़ाई से हटकर था। मित्रों, ये दूसरा पेड़ है जो कि आप देख रहे हैं काफ़ी इतना मोटा हो चुका है और इसको क्या बोलते हैं, अम्बार का पेड़। तो ये पेड़ लगभग आज से पंद्रह साल पहले का है। आप देख रहे हैं इसकी ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा नहीं है, इसमें काफ़ी ज़्यादा टहनियाँ भी नहीं हैं, लेकिन इसमें भी छोटे-छोटे फल लग चुके हैं जो कि आपको ऊपर दिखाई दे रहे होंगे एकदम स्पष्ट रूप से। ये देखिए, हल्का हल्का इसमें फल लग चुका हुआ है।
और ये ऊपर ज़्यादा डाल और ज़्यादा पत्तियाँ इसलिए नहीं हैं क्योंकि ये जहाँ से इसका मोटा भाग यानी जहाँ पर तना इसका समाप्त होता है वहाँ से इसकी हर साल कटाई कर दी जाती है। आप ऊपर देख रहे होंगे, वह इसलिए जिससे कि यह आंधी या फिर अन्य तूफान में टूट कर घर में गिर ना जाए, इस वजह से ऊपर का इसका भाग भारी नहीं होने दिया जाता है। और ये पेड़ हमने जब लगाया हुआ था जब हम लगभग थ्री या फोर क्लास में थे। आप देख रहे हैं ये पेड़ की मोटाई काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। दो आपने देख लिया, अब हम आपको दिखाते हैं तीसरा। ये देखिए, आप देख रहे होंगे ये नीम का पेड़ है जिसको आज से लगभग आठ साल पहले लगाया गया था। आप देख रहे हैं इसमें भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन के साथ साथ छाया भी हो रही है। तो मित्रों, जैसा कि मैंने अभी आपको दो दिखाया और ये तीसरा या चौथा पेड़ मैंने आपको दिखाया। तो बस बार बार हमारा आप लोगों से यही अनुरोध है कि 700 लोगों में से अगर दो तीन सौ लोग भी एक एक पेड़ लगाते हैं तो मित्रों यह हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं इस समय हमने एक और पेड़ लगाए हुए अभी, जो कि बहुत काफ़ी छोटा है, अभी लगभग दो तीन महीने पहले का है। मैं अभी आपको उसको भी दिखाता हूँ, तो इसको आप देख लीजिए, उसके बाद में हम आपको एक और दिखाते हैं। तो ये देख रहे हैं आप सात से कम, अगर इसमें सात सौ में से दो सौ या सौ लोग भी एक एक पेड़ लगाते हैं तो यह हमारे और प्रकृति के लिए बहुत ही लाभदायक होगा। तो आज का हमारा टॉपिक पढ़ाई से हटकर था, इसलिए मैंने आपको ये सभी चीज़ दिखाया। अब चलिए हम आपको दिखा देते हैं एक लास्ट और अंतिम। देखिए आप देख रहे हैं ये इतना ज़्यादा मोटाई का पेड़ है जो कि नीम का पेड़ है। इसको हमने अभी से तीन महीने पहले लगाया हुआ है। और लोग कहते हैं कि मोटा हो जाने के बाद पेड़ नहीं लगते हैं, बड़ा हो जाने के बाद, लेकिन आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी हो चुका था, फिर भी मैंने इसको लगाया क्योंकि उसका लगाने का कुछ अलग ही तरीका होता है। और ये देखिए लग भी चुका है, इसमें हल्की हल्की सी अनगिनत चीज़ें हमें मिलेंगी। तो बस मित्रों, हमारा आप सभी से एक ही अनुरोध है, कृपया एक पेड़ ज़रूर लगाएं।